अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम गर्दिशी हरकियात का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं, verticalcircularmotion यानी उमूदी दायरवी हरकत। यहाँ पर आप लोगों को कुछ एनिमेशंस नज़र आ रहे हैं, एनिमेशन ए, बी, सी और डी। फर्स्ट एनिमेशन जो हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं वो है हमारा कोनिकल पेंडुलम यानी कि मखरूती रक़ास। मखरूती रक़ास जो था इसके अंदर हमने देखा है कि दायरवी हरकत तो हो रही है, लेकिन ये दायरवी हरकत जो है ये उफ़क़ी दायरे में हो रही है, ये हॉरिजॉन्टल सर्कल में हो रही है। जिस तरीके से ये बॉब जो घूम रहा है ये हमें उफ़क़ी दायरा नज़र आ रहा है। बी शक्ल में भी हमें जो है उफ़क़ी दायरा ही नज़र आ रहा है। तो ए और बी ये दोनों जो है ये उफ़क़ी दायरे में हरकत करने वाली मिसालें हैं। लेकिन जब हम सी और डी इन दोनों की बात करते हैं तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो पर्सन है या जो भी ज़र्रा है वो क्या कर रहा है, दायरवी हरकत तो कर रहा है, लेकिन ये उमूदी दायरवी हरकत बता रहा है। तो सी और डी उमूदी दायरवी हरकत बता रहा है जो verticalcircularmotion की मिसाल है। और आज के वीडियो में हमें verticalcircularmotion ही देखना है। तो verticalcircularmotion जो होता है, उमूदी दायरवी हरकत जो होती है वो दो तरीक़े की होती है। एक होती है अंडर ग्रेविटी में जो कंट्रोल करती है, और एक जो होती है जिसे ग्रेविटी कंट्रोल नहीं करती। तो जो बिट हमें देखना है, हमारे सिलेबस को जो दिया गया है वो है कि जो verticalcircularmotion है ये इसे जो है वो सक़ली इसरा जो है इस पर अमल कर रहा है, इस पर जो है ग्रेविटी क्या कर रही है, असर अंदाज हो रही है। तो यहाँ पर हम देखेंगे ऐसा verticalcircularmotion जो ग्रेविटी क्या कर रही है, कंट्रोल कर रही है। अब जैसे कि आप यहाँ पर इस एनिमेशन में देख सकते हैं कि एक स्ट्रिंग है, एक धागा है और उसे क्या है, एक बॉब जो है, एक कुर्रा जो है यहाँ पर आप लोगों को नज़र आ रहा है। और ये क्या कर रहा है, दायरवी हरकत कर रहा है, लेकिन ये उमूदी दायरवी हरकत कर रहा है। तो इसके अंदर जो है हमें क्या करना होता है, जो verticalcircularmotion, जो उमूदी दायरवी हरकत ग्रेविटी के कंट्रोल में आती है, इसे हमें क्या करना पड़ता है, पहले एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ती है और इसके बाद जो है इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट होता है। अब यहाँ पर देखिए कि ज़मीन की जो कशिश सुक़ल है, जो इसरा है, स्मॉल जी है, वो क्या है, ज़मीन डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। और ये जो बॉब है वो क्या कर रहा है, ऊपर और नीचे दोनों जानिब में क्या कर रहा है, अपनी हरकत कर रहा है। तो जैसे ये ऊपर की तरफ जा रहा है, टॉप पर जा रहा है, तो इसकी वेलोसिटी, इसकी जो रफ्तार है वो कम हो रही है। लेकिन जैसे ही वो नीचे की सिमत में आ रहा है तो इसकी वेलोसिटी क्या हो रही है, बढ़ रही है। क्यों ऐसा है कि नीचे की सिमत में क्या होती है, ग्रेविटी असरअंदाज होती है। जिस तरीके से हम आम मिसाल ले लें कि अगर हम क्या है आ, किसी ऊंचान पर चढ़ रहे हैं तो यहाँ पर क्या होता है कि जब हम ऊपर की जानिब जाते हैं तो हमें क्या है, थोड़ा फोर्स लगाना पड़ता है। लेकिन जब अगर वो स्लोप होता है तो हम क्या है, ईजीली वहाँ पर क्या करते हैं, आ सकते हैं। अब यहाँ पर जो है verticalcircularmotion के अंदर काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी दोनों जो है, तवानाई बिल हरकत और तवानाई बिल खवा, ये इंटर कन्वर्जन यहाँ पे हमें नज़र आता है। यानी काइनेटिक एनर्जी तब्दील होती है पोटेंशियल एनर्जी में, पोटेंशियल एनर्जी तब्दील होती है काइनेटिक एनर्जी में। आपको पता है काइनेटिक एनर्जी हम किसे कहते हैं, किसी जिस्म में हरकत की वजह से जो पैदा होती है तवानाई, उसे हम तवानाई बिल हरकत कहते हैं। और अगर पोजीशन की वजह से, उसकी हालत की वजह से जो तवानाई होती है, इसे हम तवानाई बिल खवा कहते हैं। तो किसी मुकाम पर काइनेटिक एनर्जी कम होंगी तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएंगी, अगर पोटेंशियल एनर्जी कम होंगी तो काइनेटिक एनर्जी जो है ये बढ़ जाती है। तो इस तरीके से हमें verticalcircularmotion में इंटर कन्वर्जन देखना है। तो आज का जो क्वेश्चन है हमारा ये है कि उमूदी दायरवी हरकत में मुख्तलिफ़ मुकामात पर रफ्तार और तनाव के लिए हमें क्या करना है, फ़िक्रा अख़्ज़ करना है। यानी कि यहाँ पर जिस तरीके से आप लोगों को एक पॉइंट मास जो है वो नज़र आ रहा है, ये पॉइंट मास जो है वो किस तरीके से सर्कुलर मोशन करता है जो ग्रेविटी के कंट्रोल में है। अब यहाँ पे देखिए, फ़र्ज़ कीजिए कि एक बॉब है जो रेड कलर का नज़र आ रहा है और ये स्ट्रिंग है, एक धागा है जिससे ये बंधा हुआ है। और ये जो स्ट्रिंग है, धागा है, ये क्या कर रहा है, verticalcircularmotion कर रहा है। यानी वो ए से बी, बी से डी की तरफ जो है वो जा रहा है, ए से सी, सी से बी, बी से डी और फिर डी से ए। यानी यहाँ पर हम लोगों को उमूदी दायरवी हरकत जो है वो नज़र आ रही है। तो हम क्या लिखेंगे कि फ़र्ज़ कीजिए कि एक जो है आ, क्या है, ज़र्रा है या एम कमियत का जिस्म है जो आर निस्फ़ क़ुतर के उमूदी दायरे में दायरे में क्या कर रहा है, हरकत कर रहा है। और हर जगह पर इसकी जो चाल है, इसकी जो रफ्तार है वो क्या हो रही है, चेंज होती है। तो ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन की क्या है, मिसाल है। यानी हमने इससे पहले भी आपको बताया था कि ये गैर यकसा हरकत की क्या है, मिसाल है। याद आ रहा है आपको नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, यानी हर जगह पर जो है वेलोसिटी क्या होंगी, यहाँ पर चेंज होगी। जैसा कि ऊपर जैसे टॉप पर जा रहा है तो देखिए वो स्लो हो रहा है, उसकी रफ्तार कम हो रही है, लेकिन जैसे ही नीचे आ रहा है तो वेलोसिटी बढ़ रही है। हम फ़र्ज़ करते हैं कि ओ क्या है, सेंटर है, और जो ब्लैक कलर का है वो ओ से ए रेडियस है, और जो रेड कलर का है वो एक जिस्म है, जिस तरीके से आप ये डायग्राम में भी देख सकते हैं। तो ये नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की क्या है, मिसाल है। तो यहाँ पर जो है हमें मुख्तलिफ़ मुकामात जो है ये नज़र आ रहे हैं। ए है, सी है, बी है और डी है। तो ए मुकाम को जो है हम टॉप की पोजीशन कहेंगे, बी मुकाम जो है वो बॉटम है, निचली पोजीशन है और निचला मुकाम है ये, और सी और डी जो है ये क्या है, हमारा उफ़क़ी मुकाम आप लोगों को नज़र आ रहा है।
अब हमें मुख्तलिफ़ मुकामात पर क्या करनी है, वैल्यूज़ निकालनी है। तो देखिए अगर ये बॉब जो है ए से सी पर, सी से बी पर, बी से डी पर और डी से ए पर क्या कर रहा है, हरकत कर रहा है, तो कौन कौन सी क़ुव्वतें जो है इस पर क्या करेंगी, अमल करेंगी। तो सबसे पहले जो दो क़ुव्वतें हैं, तो पहला होता है वेट यानी कि वज़न, जो हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में होता है, निचली जानिब में होता है और ये हमेशा कांस्टेंट होगा। और दूसरा होता है टेंशन यानी कि तनाव होता है, जो हमेशा सेंटर की तरफ होगा। कौन सी दो क़ुव्वतें अमल करेंगी बॉब पर? एक तो उसका वज़न वेट जो हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में होता है और दूसरा होता है टेंशन जो हमेशा सेंटर की तरफ होता है, ओ की तरफ होता है। ये दो पॉइंट हम लोग ने क्या करने हैं, याद रखने हैं। अब देखिए अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, पॉइंट ए की, यानी कि जो बॉब है, जो कुर्रा है वो ए मुकाम पर है, तो टेंशन मैंने क्या कहा कि टेंशन जो है वो हमेशा सेंटर की तरफ, ओ की तरफ, तो टेंशन की डायरेक्शन किधर हो जाएंगी, ओ की तरफ हो जाएंगी, तो टी ए ये डायरेक्शन ऑफ टेंशन है। उसी तरीके से यानी सेंटर की तरफ मतलब डाउनवर्ड, और वेट जो वज़न है वो भी ऑलवेज डाउनवर्ड डायरेक्शन है, यानी वेट जो है एम जी है। तो इस तरीके से टेंशन और एम जी दोनों की डायरेक्शन जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन यहाँ पे है, मतलब वेट जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में और टेंशन जो है वो सेंटर की तरफ। अब हम अलग अलग मुकामात जो हमें दिए गए हैं, जैसे कि उफ़क़ी मुकाम है सी और डी, उसी तरीके से बॉटम का जो है बी। अब बी की बात करते हैं तो टेंशन हमेशा सेंटर की तरफ यानी कि टी बी ये हो गया है सेंटर की तरफ, और यहाँ पर जो हमें क्या नज़र आ रहा है, वेट नज़र आ रहा है। वेट जो है एम जी वो भी क्या है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में हमें नज़र आ रहा है। अब उसके बाद हम पॉइंट सी और डी की बात करें तो वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में है और जो टेंशन है वो सेंटर की तरफ। तो इस तरीके से ये डायग्राम में आप लोगों को जो है वेट की डायरेक्शन और उसी तरीके से टेंशन की डायरेक्शन यहाँ पर क्लियर हो चुकी है। अब इसके बाद हमें अलग अलग मुकाम पर क्या करना है, वेलोसिटी निकालनी है।